सर ये बताइए कि फोर मंथ्स मेंस की strategy क्या होनी चाहिए for CGPSC examination?
सबसे पहले तो एस्पिरेंट लोग को ये ब, ये बता दूँ मैं कि चार महीने केवल और केवल आपके रिवीजन के टाइम है। आप मेंस को साल भर पढ़िएगा। और जैसे प्री का नोटिफिकेशन आता है 26 नवंबर को तो आप एक दिसंबर से प्री के लिए कीजिए। लेकिन उससे पहले आप मेंस का पूरा प्रिपेयर कर लीजिए, मेंस के नोट्स तैयार कर लीजिए। और जो प्री के बाद का जो समय है, जो चार महीने तीन महीने जो मिलते हैं, उस पर आपकी फोकस केवल और केवल रिवीजन पे होना चाहिए और आपके मॉक टेस्ट पे होना चाहिए। और इसके अलावा अगर आप नए सब्जेक्ट्स को कर रहे हो या उस टाइम कोई सब्जेक्ट कंप्लीट नहीं हुआ है तो हो सकता है एक आध ही सब्जेक्ट आप कर लो, लेकिन आप सभी सब्जेक्ट को चार महीने में कर लूँगा ये मत सोचिए। क्योंकि मैं देखा हूँ बहुत सारे जो स्टूडेंट रहते हैं उनका ये रहता है पहले प्री तो क्लियर हो जाए फिर हम मेंस का देखेंगे। आप इस एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए आ रहे हो, ना कि केवल प्री को क्रैक करने के लिए। तो सबसे पहले आपको स्टडी, और क्योंकि प्री तो क्वालिफाइंग है, आपके नंबर जुड़ेंगे तो मेंस से ही जुड़ेंगे, तो सबसे पहला फोकस आप मेंस पे कीजिए। और मेंस अगर आपका क्लियर है बहुत अच्छे से तो प्री बहुत ही ज़्यादा टफ नहीं लगेगा, है ना। कुछ स्मार्ट अप्रोच अपना के प्री हम क्लियर कर सकते हैं। लेकिन मेंस में आपके पास नोट्स होने ज़रूरी हैं जिसको आप मल्टीपल रिवीजन कीजिए उस तीन महीना चार महीना में। बस यही मैं सजेशन देना चाहूँगा।